मैं आपका गुरु नहीं हूँ। Audio book by millionaire minds. कभी कभी पब्लिक और मीडिया मुझे नेतृत्व करने वाले गुरु के रूप में बुलाती है, लेकिन मैं कोई गुरु नहीं हूँ। मैं एक साधारण सा इंसान हूँ जिसने इस सदी के ग्रेट अचीवर्स से उनके विचार और संसाधनों की जानकारी प्राप्त की है, जिनकी मदद से मैंने लोगों को जीवन सुधारने के साथ कई कंपनीज को उनके विश्व स्तर पर पहुँचाने में मदद की है। लेकिन मैं आपसे यह स्पष्ट करना चाहता हूँ कि मैं वास्तव में आपसे अलग नहीं हूँ। मेरी अपने संघर्ष है, मेरी अपनी असफलताएँ हैं और मेरा डर, साथ ही मेरी आशा, लक्ष्य और सपने भी हैं। मेरे पास कुछ अच्छे पल भी हैं और कुछ दुखद प्रसंग भी हैं। मैंने कुछ बेहद ख़राब गलतियाँ की हैं और कई अच्छे निर्णय भी लिए हैं। मैं एक ऐसा इंसान हूँ जो हमेशा प्रयास करता रहा है। मेरे पास जो विचार हैं जिसे आप उपयुक्त मानते हैं, कृपया उसे अच्छी तरह जान लें, क्योंकि उसके लिए मैंने अपने जीवन के कई दिन उसकी जानकारी इकट्ठा करने के लिए बताए हैं। लेकिन मैं आपसे यह स्पष्ट करना चाहता हूँ कि वास्तव में मैं आपसे अलग नहीं हूँ। मेरा अपना संघर्ष है, मेरी अपनी असफलताएँ हैं और मेरा डर, साथ ही मेरी आशा, लक्ष्य और सपने भी हैं। मेरे पास कुछ अच्छे पल भी हैं और दुखद प्रसंग भी। मैंने कुछ बेहद ख़राब गलतियाँ की हैं और कई अच्छे निर्णय भी लिए हैं। मैं एक ऐसा इंसान हूँ जो हमेशा प्रयास करता रहा है। मेरे पास जो विचार हैं जिसे आप उपयुक्त मानते हैं, कृपया उसे अच्छी तरह जान लें, क्योंकि उसके लिए मैंने अपने जीवन के कई दिन उसकी जानकारी इकट्ठा करने के लिए बिताए हैं। सोच, विचार और व्यवहारिक तौर तरीके के बारे में आपकी मदद करने के लिए और एक इंसान की जीवन रूपी खेल खेलकर चोटी पर पहुँचने के लिए मैं प्रयास करता रहा हूँ। कंपनियों को असाधारण स्थान पर पहुँचाने के लिए क्या किया जा सकता है, इस बारे में मैं सोचता रहता हूँ। लंबे समय तक कार्य करने पर आपको उसकी अंतर्दृष्टि और समझ की गहराई का पता चल जाता है। उसके बाद ही आपको गुरु कहा जा सकेगा। भारत के बेंगलोर शहर के एक बुक स्टोर में हस्ताक्षर देते वक्त एक व्यक्ति ने मुझसे सुना कि मैं गुरु नहीं हूँ। वह मेरे पास आया और उसने मुझसे कहा, आप खुद को गुरु कहलवाने में इतना असहज क्यों महसूस करते हैं? गु का संस्कृत सीधा मतलब होता है अंधेरा और रू का सीधा मतलब होता है दूर करने वाला। इससे साफ होता है कि गुरु का मतलब वह व्यक्ति है जो अंधेरा दूर करता है और उजाले का महत्व समझाता है। उनका मुद्दा बेहद उचित था, जिसने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया। अगर आप यह सोचते हैं कि मैं आपसे अलग हूँ, तो आप यह कहिए कि रॉबिन जिस तरह की बातें करता है उस तरह की बातें मैं नहीं कर सकता, क्योंकि रॉबिन में जो प्रतिभा और काबिलियत है वह मुझमें नहीं है। वह जो कहता है वह उसके लिए बेहद आसान है, इसलिए वह गुरु है।
नहीं, बड़े खेद के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि मैं भी आपके जैसा ही मेहनत करने वाला आम इंसान हूँ, जो दो बेहद खूबसूरत बच्चों का पिता है और उसे अकेला ही संभाल रहा है और जो सोचता है कि लोगों के जीवन में बदलाव लाया जा सकता है। यहाँ कोई गुरु नहीं है, लेकिन मुझे अंधेरा दूर करने वाला मुद्दा बहुत पसंद आया। उसके बारे में मैं और जानना चाहता हूँ। शायद कोई गुरु इसमें मेरी मदद करे।